क्या आईसीसी पर भड़के Rohit Sharma? भारत और साउथ अफ्रीका के बीच केपटाउन टेस्ट पांच इनिंग्स के अंदर खत्म होने के बाद भारतीय कप्तान ने मैच रेफरी और आईसीसी पर सवाल खड़े किए हैं। Rohit Sharma ने आईसीसी और मैच रेफरी को पिचों की रेटिंग के मामले में दोहरे मापदंड के लिए जिम्मेदार ठहराया है। खेल के इतिहास में सबसे छोटा टेस्ट जीतने के बाद रोहित ने कहा कि तेज गेंदबाजों को ज़रूरत से ज़्यादा मदद करने वाली पिच देने के लिए धन्यवाद। इसके साथ ही उन्होंने भारत की स्पिन पिचों की निंदा पर सवाल खड़े किए। रोहित ने मैच रेफरी और पिछले साल भारत में आयोजित वर्ल्ड कप में पिचों को मिली कुछ रेटिंग पर निशाना साधा। रोहित ने कहा, मुझे लगता है कि ये महत्वपूर्ण है कि हम जहां भी जाएं न्यूट्रल रहें, विशेष रूप से मैच रेफरी। आप जानते हैं, इनमें से कुछ मैच रेफरी को इस बात पर नज़र रखने की ज़रूरत है कि वे पिचों को कैसे रेटिंग देते हैं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। मैं अभी भी विश्वास नहीं कर सकता कि विश्व कप फाइनल की पिच को औसत से नीचे रेटिंग दी गई थी। फाइनल में एक बल्लेबाज ने शतक बनाया था, वो खराब पिच कैसे हो सकती है? तो ये वो चीज़ें हैं जिनकी आईसीसी मैच रेफरी को ज़रूरत है, पिचों पर गौर करना और उन्हें जो दिखता है उसके आधार पर रेटिंग देना शुरू करना, न कि देशों के आधार पर। मुझे लगता है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। So what do you all think of his statement? Please comment down below and don't forget to hit that subscribe button.